Hi guys welcome to my YouTube channel आज की इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं Tata Punch की कुछ प्रैक्टिकल दस कमियों के बारे में, जो मुझे लगता है डे टू डे आप एज अ यूज़र फेस करेंगे। ये खड़ी अपनी पंच, बाकी बातें करते हैं अंदर बैठ के फटाफट से। हाँ जी, आ चुके हैं हम गाड़ी के अंदर। अभी बात करते हैं दस मतलब ये जो वीडियो होने वाली है आज की, ये होने वाली है कुछ आठ से नौ मान लो, चलो दस में ज़्यादा ही बोल रहा हूँ। नौ ऐसी प्रॉब्लम, नौ ऐसी डेली प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो आप फेस करेंगे Tata Punch के साथ। एंड ये मेरे खुद के एक्सपीरियंस के बाद है और पाँच हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है तो ऑफकोर्स मैं आप लोगों को जो बताऊँगा वो बिल्कुल सच होगा। एंड ये आप फेस करने ही वाले हैं, मतलब करने वाले हैं क्या, ये मेरे साथ तो हो चुका है और कितनी दफ़ा हो भी जाता है। तो मुझे लगा इस टॉपिक पे एक वीडियो बननी चाहिए कि जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स है, जो डेली लाइफ प्रॉब्लम्स है किसी गाड़ी के साथ, वो क्या वो क्या क्या है। तो पंच की आज तक मैंने इस टॉपिक पे कभी वीडियो नहीं बनाई थी, तो I thought कि चलो उसके ऊपर आज की एक वीडियो बनाते हैं और यही हमारी आज की वीडियो का कंटेंट है, ठीक है। बिना समय की बर्बादी करते हुए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। ये जो चीज़ है, सबसे पहला पॉइंट वो है गाड़ी के ऊपर धूल जमना। तो Tata Punch के जितने भी कलर्स हैं <clears throat> अगर आप देखें, ठीक है, तो इन पे ना जितने भी इसके शाइनिंग कलर है, आप देखो हालत देखो, ये देख रहे हो, ये प्रॉपर नमित लिख सकते हैं हम इसके ऊपर, N A M I T. ये हाल चाल है, ये देखो यहाँ का हाल, ये देखो छत की तस्वीर, मैं बड़े पास से आपको दिखा रहा हूँ। जितने भी इसके शाइनिंग कलर हैं गाड़ी के, सब में धूल बहुत ज़्यादा जमती है और <clears throat> सिर्फ इसके वाइट कलर्स होंगे जो थोड़े कम रिफ्लेक्टिव कलर्स हैं, जैसे वाइट हो गया और एक शायद ट्रॉपिकल वेस्ट, जिनमें कलर्स जो मतलब धूल इतना विजिबल नहीं होती इनमें। बाकी भाई जितने भी Tata Punch के कलर हैं, चाहे डेटोना ग्रे हो, ब्राउन हो, ठीक है, और ऑरेंज हो या फिर ये <clears throat> ब्लू हो गया, इन सब पे भाई धूल बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्टिव होती है। और मेरा तो <clears throat> वैसे भी ब्राउन है तो इस पर थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा ही है। अब देखो हाल, ठीक है, ये कोई एक ऐसी प्रॉब्लम है जो <clears throat> तो मैंने जो आपको अभी वीडियो दिखाई उसमें मेरा पर्पस सिर्फ ये बताना था कि कुछ कलर Tata Punch के ऐसे हैं जिनमें जो भाई धूल है वो बहुत ज़रूरत से ज़्यादा ही होती है। और <clears throat> देखो ये डिपेंड करता है कि आपकी गाड़ी खड़ी भी कहाँ है। पहली चीज़ ये ओपन पार्किंग है तो यहाँ पर धूल जमना लाजमी है, चाहे वो कौन से कोई सा भी कलर हो। बट हाँ, कुछ कलर्स ऐसे हैं जैसे ये ब्राउन हो गया, और ये कमी नहीं होगी, ये एक पॉइंट है, आप समझ लो, ठीक है। ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सिर्फ मेरे लिए इसलिए है बिकॉज मेरी गाड़ी ओपन पार्किंग में खड़ी होती है। अगर यही एक सनशेड पार्किंग में खड़ी होती जहाँ पर सब कुछ कवर्ड है तो ये ऑफकोर्स नहीं होता। बट येस, कुछ रिफ्लेक्टिव कलर्स हैं टाटा के, स्पेशली ये ब्राउन वाला और एक वो आ, कलर हो गया आपका ब्लू, ठीक है, ब्लू का जो कॉम्बिनेशन आता है, इन शाइनिंग कलर्स पे जो धूल की विजिबिलिटी है थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा है। और स्पेशली ब्राउन, अगर आप ब्राउन कलर लेने वाले हैं तो भाई धूल के लिए तैयार रहो। अगर आपकी गाड़ी ओपन पार्किंग में रहती है तो, अगर आप घर के पास पार्क करते हैं या फिर एक सनशेड वाली पार्किंग में करते हैं गाड़ी खड़ी, तो इतनी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। अब बात करते हैं सेकंड प्रॉब्लम। देखो जो Tata Punch की सेकंड प्रॉब्लम है, <clears throat> ये तो हम हर कोई मानेगा जो भी Tata Punch का यूज़र है, वो है गाड़ी की इंजन नॉइस। अब आप कहेंगे इंजन नॉइस क्या चीज़ है और कैसे आप डिफाइन कर रहे हो। देखो एक होता है जब गाड़ी स्टार्ट हो रही है तब का आना। मैं एक बार ट्राई करता हूँ कि वो चीज़ आती है नहीं आती, मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। ठीक है, मैं बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस रख रहा हूँ ताकि आप समझें। एज सच वो शायद ये कैमरा पकड़ भी ना पाए। ठीक है, तो मेरा ओवरऑल कहने का पॉइंट सिर्फ ये है कि जब आप गाड़ी को चला रहे होते हैं <clears throat> हायर इंजन सेगमेंट पे, हायर इंजन से मेरा मतलब है हायर आरपीएम पर, जब आपकी गाड़ी चल रही है सत्तर अस्सी के ऊपर, गाड़ी चौथे गियर पे, आप जैसे ही उसको एक्सलेट करोगे और ज़्यादा इंजन वोकल हो जाता है। ये मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ और मैं इस वीडियो में भी इस बात को प्रैक्टिकली बोल रहा हूँ कि ये इंजन वोकल हो जाता है। इंजन वोकल उनसे मेरा मतलब है जैसे आप एक्सलेट करते हैं तो इंजन की जो नॉइस है वो आ जाती है। सॉरी फॉर दिस। एंड ये इंजन वोकल होना एक भाई ऑफ कोर्स परेशानी वाली बात है। इंजन का वोकल होना परेशानी वाली बात है। परेशानी वाली बात क्या है कि हमारे हम लोगों को, क्योंकि मेरा ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है किसी भी गाड़ी के साथ, तो मुझे नहीं पता कि भाई जो कहाँ गया बटन, कि जो इंजन होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं। थ्री सिलेंडर इंजन हम फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं, तो ये एक जैसी मैंने इसको सत्तर साठ पे लाया, मैंने जैसी एक्सलेट करा गाड़ी को खड़ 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 की आवाज़ जो इंजन में आ जाती है। और ये हर थ्री सिलेंडर इंजन के साथ है। इसमें ही मेरा एक्सपीरियंस फर्स्ट है, बट हाँ Tata Punch में इंजन नॉइस आती है। क्या ये डिस्टर्बिंग है? बिल्कुल नहीं है, बट एज अ यूज़र आपको ज़रूर लगता है कि यार थोड़ा सा इंजन साइलेंट रहता तो ज़्यादा अच्छा था। ठीक है, बट हाँ ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, ये डेली क्योंकि इंसान गाड़ी चला रहा है और ड्राइव जिसका हाईवे यूज़ ज़्यादा है और <clears throat> चलानी है तो उसको भैया डेफिनेटली फेस होने वाली है। तो येस, Tata Punch का इंजन नॉइजी है। क्या वो इनसाइड कैबिन आता है? ऑफ कोर्स आता है थोड़ी बहुत आवाज़, बिकॉज इंजन आपके सामने बोनट में ही है। और आ, क्या कहते हैं, जब भी आप एक्सलेट करोगे गाड़ी को, जितना एक्सलेट करोगे इंजन का थोड़ा ज़्यादा वोकल हो जाता है कंपैरेटिवली फोर सिलेंडर के। फोर सिलेंडर इंजन और थ्री सिलेंडर इंजन में डिफरेंस वाइब्रेशन का, नॉइस का, इसका ही होता है। इसमें वाइब्रेशन थोड़ी सी ज़्यादा होंगी फोर सिलेंडर में, वाइब्रेशन इशू नहीं है, वो महसूस नहीं होती है टू बी ऑनेस्ट, लेकिन हाँ इंजन का वोकल होना वो ज़रूर महसूस होता है। तो ये थी सेकंड प्रॉब्लम मेरे अकॉर्डिंग। अब मैं आपको बताता हूँ थर्ड प्रॉब्लम। थर्ड प्रॉब्लम क्या है? थर्ड प्रॉब्लम मेरी इसको लेके है। ये हर कोई फेस नहीं कर रहा, अगेन ये मेरी खुद की है और ज़रूरी नहीं कि हर यूनिट में हो और आपका एक्सपीरियंस डिफरेंट भी हो सकता है। सो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। कितनी दफ़ा क्या होता है, जैसे आप मान लो मैं गाड़ी को अभी स्टार्ट करता हूँ, देखो मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, आप वो समझना पहले। ये मैंने गाड़ी स्टार्ट करी और ये हो गई स्टार्ट। अब ये आपने देखा कि कितनी जल्दी ओपन हो गया, ये जो डिस्प्ले थी ये ओपन हो गई।
एक दो दफ़ा ऐसा हुआ मेरे साथ कि जैसी ही मैंने गाड़ी को ऑन करा, यहाँ पर ना एक आईआरए लिखा आता है, ठीक है। ये अभी इसलिए नहीं आ रहा है बिकॉज़ गाड़ी स्टार्ट हो रही है, बंद हो रही है। आप गाड़ी को खड़ी करो तीन चार घंटे के लिए या दो घंटे के लिए, एक घंटा ही नॉर्मल खड़ी कर दो, तो जब ये स्टार्ट होगा ना तो इसमें लिखा आता है आईआरए, ठीक है। आईआरए से मेरा मतलब है कि जैसे ये हो गया, अभी बंद हो गया, ठीक है। वापस जैसे ये चीज़ आएगी नहीं, ये डायरेक्ट स्टार्ट हो ही जाएगा। अभी अभी हो रहा है, वरना यहाँ पे आईआरए लिखा आता है, आईआरए टेक्नोलॉजी। तो एक दो दफ़ा ऐसा हुआ कि एक दो दफ़ा नहीं, कम से कम तीन चार बार हो गया कि जैसे मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, गाड़ी ऑन हो चुकी है, यहाँ पे सब कुछ है, आरपीएम धीरे धीरे डाउन हो रहा है, ये यहाँ पे खाली आईआरए ही लिखा हुआ है। और जब तक गाड़ी थोड़ी आगे चढ़ रही है तब जाके ये डिस्प्ले आ रही है, फिर ये डिस्प्ले लोड होती है, ठीक है। तो ये जो लैगीपन है, जो स्लोपन है इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के, मे बी एक सॉफ्टवेयर अपडेट से ठीक हो जाए, बट अभी तक ऐसा कुछ आया नहीं है और किसी भी पंच के लिए नहीं आया, ठीक है। तो ये एक चीज़ ज़रूर है कि ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये मेरे साथ हुआ है। अगेन मैं ये बात बोल रहा हूँ, ज़रूरी नहीं हर Tata Punch में ऐसा हुआ हो, ऐसा मेरे साथ हुआ है। और ये थोड़ा लेट ओपन होता है, ऐसा दो तीन दफ़ा हो गया है, ठीक है। तो अब मैं सेकंड सर्विस में ये चीज़ उनको बताने वाला हूँ कि भाई कितनी बार ऐसा भी होता है कि ये ये यहाँ पे ब्लैक स्क्रीन आई हुई है, यहाँ पे I R A लिखा हुआ है और लिखा ही रहता है, थोड़ी सी गाड़ी आगे चल रही है, फिर ये ऑन हो रहा है, फिर ये अपने आप को सेटल कर रहा है, ठीक है। ये सब डिस्प्ले जो आप देख रहे हो सामने, ये सब आ रहा है। तो ये एक चीज़ हुई है मेरे साथ। अब अगर मैं एक और इशू पे आऊँ, वो भी मेरा इंफोटेनमेंट सिस्टम को लेके ही है। तो होता क्या है, आपको मैं दो तीन चीज़ें बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ से अपने फ़ोन से ब्लूटूथ ऑन करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कनेक्ट विंग एलम लिखा रहा है, तो अब ये कनेक्ट हो गया। अब हुआ क्या था, मैं उत्तराखंड से आ रहा था, मेरा फ़ोन यहाँ पे माउंटेड था इस वाले मोबाइल होल्डर पर, और हम चल रहे हैं, निकल गए। तो मैंने पहले इसको एंड्रॉयड वायर से कनेक्ट कर रखा था, जो ये मैंने यूज़ की हुई है, फ़िलहाल ये वाली मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। ये रही मेरी एंड्रॉयड कनेक्शन वायर, ये मैंने ऐसी फ्ली मार्केट से ली हुई है। फ्ली मार्केट से मेरा मतलब है नॉर्मल ऐसी बाहर जो वेंडर लोग बैठे होते हैं स्टॉल लगा के, उनसे ली हुई है। तो आ, क्या कहते हैं, यहाँ पर क्या हुआ था, जब मैंने इसमें से हटाया इसको, तो मैंने इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करा। अब ये यहाँ पे कनेक्ट हो गया, अब मुझे लग गया। लेकिन आप जैसे ही मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे बी टी ऑडियो देख रहे हैं जो लिखा हुआ आया है सामने, ब्लूटूथ ऑडियो, ये जो लिखा हुआ है बी टी ऑडियो, ये भाई आगे ही नहीं दिया। दो घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए, ट्रिप भी टोटल साढ़े चार घंटे की थी, तो भाई तीन घंटे बाद जाके गाड़ी को मैंने कितनी बार रास्ते में ऑन करा ऑफ करा कि ठीक है भाई रिस्टोर हो जाए, ये बी टी ऑडियो आके ही नहीं दिया। उसके बाद, और सिर्फ मेरे फ़ोन के साथ नहीं हो रहा था, मेरे साथ पापा बैठे हुए थे, पर उनके फ़ोन से भी कनेक्ट करा, उनके केस में भी यहाँ पे बी टी ऑडियो ये आ ही नहीं रहा था आइकन कि हम लोग गाने बजा लें, सफ़र का टाइम है, आ रहे हैं आप लंबी ट्रिप से, तो गाने तो एटलीस्ट बजने चाहिए गाड़ी में, ठीक है। तो भाई ये बी टी ऑडियो आके ही नहीं दिया, ये ऑप्शन आके ही नहीं दिया था। मैंने तीन चार बार गाड़ी भी बंद कर दी, आगे रोक रहा हूँ, आप उतरे किसी होटल पे चाय पीने के लिए रुके, फिर गाड़ी स्टार्ट करें, बी टी ऑडियो आके लास्ट में जब एक घंटे की ट्रिप बची थी, फिर ये अपने आप ही आ गया।
और पूरे रास्ते भर में इसी को कोस रहा था। मैंने कहा, यार क्या है ये, क्या ड्रामे है ये वो? तो भाई ये भी हुआ है, ये एक ही बार हुआ है। अगेन मैं इसको बार बार नहीं बोलूँगा, बट एक बार भी हुआ तो लंबे समय के लिए हुआ, एटलीस्ट दो ढाई तीन घंटे की जो ढाई घंटे मान लो कम से कम गाड़ी की जो टाइम था ट्रिप का, उसमें ये ऑन ही नहीं हो के, मतलब ये ऑप्शन ही नहीं आके दिया। एंड भाई मैं थोड़ा उस चीज़ को भी लेके फ्रस्ट्रेट हुआ था। ये एक प्रैक्टिकल डेली प्रॉब्लम में से नहीं है, but one of the problem जो मैंने फेस करी Tata Punch के इंफोटेनमेंट सिस्टम को लेके, उसमें से एक था, ठीक है। अब मैं आपको एक प्रॉब्लम और बताऊं, इसको मैं प्रॉब्लम नहीं बोलूँगा, ये एक ऐसी चीज़ है जो हमको पता है, बट अगेन है तो प्रैक्टिकल डेली चीज़ का पार्ट, तो I think मुझे वो उसको इसमें ऐड करना चाहिए। वो है थोड़ा सा इंस्टेंट पिकअप जो हमें गाड़ी में चाहिए होता है। फॉर एग्जाम्पल आप मान लो you know आप छोटी लेन से जा रहे हो, दो गाड़ियाँ एक साथ चल गई है, इधर बगल में एक गाड़ी चल रही है, उधर आपकी गाड़ी चल रही है और पीछे कोई एक गाड़ी खड़ी है जो हॉर्न लगा रही है, और आपको, या फिर मान लो चलो हर केस को छोड़ो, ओवरटेक करना है किसी गाड़ी को, आपने ओवरटेक करा, प्रॉपर स्पेस है, चौड़ी रोड है, तो जो इंस्टेंट एक पिकअप की हमें नीड होती है ना, I understand कि थ्री सिलेंडर इंजन है, ये चीज़ हमें पता है, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि टेस्ट ड्राइव करके ले, बट इन दी एंड जो थ्री सिलेंडर का एक जो छोटा सा इंस्टेंट पिकअप जो गाड़ी को आपको चाहिए वो Tata Punch में मिसिंग है। अब क्या ये प्रैक्टिकली डेली आपकी प्रॉब्लम्स का पार्ट है? ऑफ कोर्स है। अगर आप गाड़ी रोज चला रहे हैं, ट्रैफिक में चला रहे हैं, हाईवे पे चला रहे हैं, कहीं भी ले जा रहे हैं, थोड़ा सा जो पिकअप लेवल है गाड़ी का इम्प्रूव हो सकता था, या फिर कुछ इंजन में ट्यूनिंग हो सकती थी, वरना अगर इंजन भी यही था तो कुछ तो टाटा करता है कि थोड़ा सा पिकअप गाड़ी का ज़्यादा होता। भाई पिकअप के मामले में Tata Punch ऑफ कोर्स पहले दूसरे पहला और दूसरा तो पहला एक्सीलेटर का हो गया, दूसरा उसको स्टेबल करने के लिए हो गया, तीसरा गाड़ी को स्टेबल करता है। तो ये मैं समझता हूँ गियर बॉक्स का सिंग, बट हाँ यार थोड़ा सा मुझे लगता है कि गाड़ी में जो इनिशियल लेवल का जो you know pickup होना चाहिए वो फर्स्ट गियर पे है, लेकिन कितना दबा लोगे फर्स्ट गियर पे पंजा यार, जितना ज़्यादा आरपीएम बढ़ाओगे गाड़ी उतनी वोकल हो जाएगी और आवाज़ आएगी गाड़ी के इंजन में से। सो ये मेरे को लगता है यार जब भी पिकअप करने का मन करता है ना कि यार थोड़ा सा आप भगाओ गाड़ी को, ओवरटेक करो, ज़रूरत भी पड़ रही है, प्रैक्टिकली रोड पे भी उसकी ज़रूरत पड़ रही है, आप हाईवे पे जा रहे हो, आपको ट्रक को ओवरटेक करना है, ट्रक ने आपको पास भी दे दिया, फिर भी यार वो जो इंस्टेंट पिकअप की कमी मुझे इस गाड़ी में लगती है। I understand कि वो थ्री सिलेंडर इंजन है, बट हाँ एक प्रैक्टिकली वो चीज़ मेरे को खलती है और वो मुझे प्रैक्टिकल डेली प्रॉब्लम्स का पार्ट लगता है, तो मैंने इसको पॉइंट्स को इसमें ऐड कर दिया। I hope ऐसा Tata Punch यूज़र अगर आपकी पहली कार है तो शहरों में कोई कमी आने नहीं वाली, because इतना ट्रैफिक जाम में फंसते हैं। बट कभी कभी आप हाईवे पे होते हो और थोड़ा सा करते हो कि यार हाँ थोड़ी सी स्पीड गाड़ी में पिकअप होना चाहिए था, वो इसमें थोड़ा सा मिसिंग है because of three cylinder engine, और ये चीज़ हमें पता होती है। बट यस ये इंप्रूव हो सकती थी इंडियन ट्यूनिंग से, so that was my point. इसके बाद एक प्रॉब्लम, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बट किसी किसी के लिए हो सकती है क्योंकि मेरे लिए भी है। <laughs> गाड़ी हम समझते हैं एक माइक्रो SUV है, गाड़ी में अंदर से मैं अगर आपको स्पेस की बात करूँ तो गाड़ी में बिल्कुल भी किसी भी स्पेस की कोई कमी नहीं है। आराम से लेग रूम है, तीन लोग पीछे आराम से कंफर्टेबली बैठ जाते हैं, हाई ऊपर में हेड स्पेस कहूँ या हेड रूम कहूँ वो भी काफ़ी है। बट थोड़ा सा मुझे लगता है गाड़ी का जो बूट है ना Tata Punch का, वो थोड़ा कम है।
दो सौ, तीन सौ पैंसठ या तीन सौ साठ लीटर, दो सौ समथिंग है, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कितना है, मैं भूल गया। <clears throat> बट आप इसमें तीन, दो बड़े बैग फिट करो और दो छोटे तो थोड़ी सी ना प्रॉब्लम आ जाती है। स्पेशली जब आप चार, तीन, पाँच लोग गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हो और पीछे आपके पास लिमिटेड स्पेस है बूट का तो उसमें ना थोड़ा सा मुझे लगता है कि बूट स्पेस की कमी है। ये मेरा परसेप्शन है। भाई कोई कोई ऐसे भी हैं जो उसमें उसमें भी अच्छा खासा सामान आ जाता है। बट हाँ थोड़ा सा मुझे लगता है बूट स्पेस टाटा को इसका बढ़ा देना चाहिए था। मैं ये नहीं कह रहा कि हर किसी की प्रॉब्लम है बट I think ये थोड़ी सी है। और इसी के साथ एक चीज़ और जो मुझे इसमें लगती है, वो है गाड़ी में फिट एंड फिनिश की कमी। अब मैं आपको दिखाता हूँ फिट एंड फिनिश क्या है। ये देखो, ये पैनल गैप्स ये क्लैडिंग थी, ये देखो, ये लूज हो गई। ये देखो, यहाँ पर ये पार्ट्स का लूज होना। अगर मैं आपको नीचे का वैसे नहीं दिखा नहीं सकता, लेकिन इसमें जो साइलेंसर है उस पर भी हल्का हल्का जो रस्टिंग सा मुझे दिखने लग गया है। तो डेफिनेटली यार ये थोड़ी फिट एंड फिनिश इसका इशू इस गाड़ी में है, मुझे अब महसूस हुआ है। <clears throat> साइलेंसर वाला तो मैंने हाल फ़िलहाल में ही देखा, मैंने कभी ध्यान नहीं दिया। थोड़ा है बूट स्पेस को मैं नहीं बोलूँगा इतनी बड़ी प्रॉब्लम हर किसी के लिए, पर यार थोड़ी सी Tata Punch में फिट एंड फिनिश का है मामला टेढ़ा। आप बताना अगर आप ऐसा यूज़र हो Tata Punch के तो आपके साथ आपको भी ये चीज़ें महसूस होती है या फिर मैं इन चीज़ों को लेकर ज़्यादा ही ध्यान दे रहा हूँ, ठीक है। अब मैं बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक की एक बात करूँगा जो बड़ा इस टाटा को पंच को बड़े बड़े चैनल्स पे ही मैंने देखा था कि यार ये चीज़ ने टाटा ने इस पर ध्यान नहीं दिया। उनमें से ये एक चीज़ है आ, मैं आपको बताता हूँ जस्ट अ मिनट। वो है ये लॉकिंग सिस्टम। अब मेरा लॉकिंग सिस्टम से मतलब क्या है, जैसे मैं जैसे इसे क्लिक करता हूँ, ये देखो चारों जो लॉक्स हैं वो बंद हो जाते हैं। इसे मैंने खोला वो भी खुल गया वहाँ पर, दिख रहा है आपको, ठीक है। ये मैंने बंद करा वो बंद हो गया, ये मैंने खोला ये खुल गया। तो भाई ये यहाँ पर तो ठीक है ड्राइवर के पास, ये ड्राइवर के पीछे जो है, लेकिन अगर आपकी परिवार में छोटे बच्चे हैं और बच्चा ना बड़ा उत्सुक होता है, बच्चे को नहीं पता होता सही गलत क्या है, वो छोटा है, उसने तो उसने इस चीज़ को पकड़ा और यूँ करके आपकी गाड़ी के उस शीशे को, गेट को खोल दिया, ठीक है, अंदर ही ऐसे बंद हो गया।
अब ये जो लॉकिंग सिस्टम है, इसका नुकसान ये है कि ये चलती गाड़ी में गाड़ी को खोल देता है। चलती गाड़ी में गेट को खोल देता है आई मीन टू से अब पीछे वाली दो सीट्स में ऑप्शन है कि आप नीचे चाइल्ड लॉक से अपनी गेट को बंद कर सकते हो। बट चाइल्ड लॉक लगने के बाद अंदर से गाड़ी नहीं खुलेगी, फिर बाहर से किसी को आगे खोलनी पड़ेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल पीछे दो बच्चे हैं जो बैठे हुए हैं और आपने नीचे चाइल्ड लॉक लगा के गेट बंद कर दिया, ठीक है? अब साथ ही में उनके साथ कोई और भी आपके परिवार का बैठा है, अब उसको उतरना है तो भाई वो चाहे इसको कितना ही खोल ले कि नहीं खुलेगा। फिर बाहर से मैं उतरूँगा या फिर जो ड्राइवर सीट पे बैठे वो उतरेंगे और वो बाहर से इसको इसका जो गेट है वो खोलेंगे, अंदर से बंद हो जाता है। तो ये एक ज़रूर उन्होंने काम बड़ा ख़राब करा या मेरे, हमारे समझ नहीं आया ये चीज़ कैसे काम करती है, अगर आपको आइडिया तो प्लीज़ बताना। हमने ये जैसी ही इसको खोला एंड ये जो गेट है दूसरा वाला वो अंदर से ही खुल जाता है, वो अंदर से लॉक नहीं होता है। ठीक है विच इज़ अ डिफरेंट थोड़ी ना यार ये सेफ्टी को लेके क्वेश्चनेबल हो जाती हैं चीज़ें। पीछे आई वॉज़ ओके कि चाइल्ड लॉक है नो प्रॉब्लम पीछे दो बच्चे बैठे हैं तो ऑफकोर्स यहाँ पे कोई बैठा होगा जो बाहर से आके गेट को खोल सकता है विच इज़ फाइन ये ठीक है, ये समझ आता है बट आगे की दो सीट्स का क्या? मान लो आप और आपका बच्चा ही बैठा है यहाँ पर, ठीक है, या कोई भी बैठा है इसको नहीं पता, हर किसी को गाड़ी की इतनी नॉलेज थोड़ी है, उसने ये ढक्कन खोला गेट खुल गया, जाने ना अनजाने में कुछ हो गया तो बट भाई ये लॉकिंग सिस्टम मेरे को अच्छा लगा डिफरेंट है यूनिक है बट थोड़ा सा ये जो चीज़ है ना, ये वाला कि यार ये गेट खुल जाता है अंदर से, ये परेशानी है। पीछे तो हम चाइल्ड लॉक लगा लेंगे, आगे आगे कैसे मैनेज करें, ये समझ नहीं आ रहा। तो ये थोड़ा सा मुझे ज़रूर लगता है कि यार हाँ थोड़ा कंसर्निंग है। अब अगर मैं एक और पॉइंट की बात करूँ तो वो है इंटीरियर लाइट यानी कि इसका जो हेलोजन बल्ब है। अब इसका अगर मैं आपको यूज़ बताऊँ, पहले तो ये ऐसे चलता फिरता बंद होता नहीं है, ये देखो, सबसे ख़राब चीज़, ये बंद होगा अपने हिसाब से। अभी बंद हो गया क्योंकि गाड़ी लॉक हो गई है, अंदर से बंद हो गई है, ठीक है। और जितनी बार भी आप इसको करोगे, जैसे ही आपने गेट खोला, ये देखो ये जल गया, आपने गेट बंद करा, थोड़ी देर में अपने आप बंद हो जाएगा। तो इसके साथ परेशानी कुछ नहीं है, ये काम ज़रूर करता है, लेकिन आपका गेट अंदर से बंद होना चाहिए। दूसरी परेशानी इसकी ये है कि इसकी जो विजिबिलिटी है ना नाइट में वो बहुत कम है। टाटा को क्या करना चाहिए था, या तो यहाँ पे एलईडी देनी चाहिए थी, एक ब्राइट सी एलईडी, नहीं भी दी दैट इज़ फाइन, तो यहाँ पर ना ऊपर की साइड कहीं पे एक छोटी लाइट और देते पीछे के लिए। अभी क्या था, एक दिन मैं रात को आया and I was looking for my ATM card की मैंने कहाँ रखा है, तो पीछे की सीट पे था कहीं पे वो, ठीक है, मैं यहाँ ढूंढा नहीं मिला, बट उसकी लाइट मुझे पीछे ना अपने फ़ोन को फ्लैश लाइट ऑन करना ही पड़ गया, जो कि मारुति नहीं करता। मारुति इस मामले में क्या करता है कि वो ये जो लाइट्स है वो यहाँ पे भी देगा और यहाँ पे भी देगा, विच वो चाहिए चाहिए, इतने बड़े कैबिन को ये जरा सा बल्ब लाइट अप नहीं कर सकता, तो ये हेलोजन बल्ब ज़रूर, इसलिए आपने देखा होगा ज़्यादातर जो मॉडिफिकेशन हो रहे हैं ना उसमें वो आगे के हेडलैम्प और ये वाले जो लोग बल्ब है इसको चेंज करा के लोग एलईडी लगा रहे हैं थोड़ी हाई पावर की, वो इसीलिए कि इस बल्ब की जो विजिबिलिटी है वो कम है और ये कॉमन है प्रैक्टिकल, मतलब ये तो आपको चाहिए चाहिए यार, ये तो डेली चीज़ का पार्ट है और ये टॉप मॉडल में भी ऐसे ही आता है। एक या तो ये देते ठीक था, बट यही एक बल्ब पीछे भी दे देते। अब इन्होंने एक दिया जो सिर्फ इतने एरिया में, जितना एरिया ये वाला है इतने में तो लाइट अप कर देता है, बट पीछे आपको कुछ ढूंढना है ना, कोई छोटा ऑब्जेक्ट है तो आपको फ़ोन का फ्लैश लाइट या फिर कोई टॉर्च वगैरह अपने हाथ में लेना पड़ता है। तो हाँ यार, ये लाइट से थोड़ी सा ज़रूर मुझे शिकायत है कि ये इतना ब्राइट नहीं है और they could have given it on the back side as well. ये ज़रूर एक मुझे लगता है पॉइंट। पॉइंट और रेज करूँ, वैसे इसका तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से इतना कोई वास्ता नहीं है, but it's a matter of choice और मेरे अकॉर्डिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है एक ओरिजिनल आर्म रेस्ट की कमी। अब आप मेरे से पूछेंगे कि भाई यार आर्म रेस्ट तुमने लगा रखा है, वीडियो बना रखी है, भाई ये एक यूनिवर्सल आर्म रेस्ट है जो कि मेरे हैंड ब्रेक को देखो कितना ब्लॉक करता है। आई मीन टू से, अब मुझे अगर हैंड ब्रेक को नीचे करना है तो मैं ऐसे नहीं करूँगा, जैसे मुझे ऐसे हाथ डालना है और ऐसे बटन दबाना है, तो मतलब आधा तो हैंड ब्रेक गया भाई, काम ही नहीं है, ऐसे पकड़ रहा हूँ मैं हैंड ब्रेक को। चलो मैंने ये पीछे कर लिया, ठीक है, उसके बाद मैं यूज़ कर लूँगा और आगे पीछे करूँगा, तो ये तो जुगाड़बाजी होगी ना भैया। ओरिजिनल आर्म रेस्ट टाटा को एज एन एसेसरीज देना चाहिए था, एक ऑप्शन दे देते कि भाई ये इसकी फिटिंग का है और इसकी जो कमी है वो बहुत खलती है। अब मेरे को इसकी आदत पड़ गई है और मैं मतलब सिटी हो हाईवे हो ये हटता ही नहीं है यहाँ से। तो बट एक हमेशा रिस्क पे मामला रहता ही है। मैं आर्म रेस्ट की वीडियो में भी आपको बता रहा था कि ये आपका आधा तो ब्लॉक ही कर देता है, ठीक है, और अगर मैं इसको यहाँ पर रख दूँ पीछे तो भाई फिर इसका यूज़ ही नहीं है, वो मेरा हाथ वहीं नहीं पहुँच पाएगा, और मैं सारा ही हाथ आगे कर दूंगा तो फिर इस पर कहाँ रखूँगा। आर्म रेस्ट का मतलब आर्म तो रेस्ट करना चाहिए, यहाँ आर्म रेस्ट होता है, अब जहाँ ये आर्म पे रेस्ट हो रहा है वहाँ तो नीचे ब्लॉक हो जा रहा है भैया मामला। मैं ये नहीं कह रहा, देखो ऑफकोर्स हम सब लोग जुगाड़बाजी से ही चला रहे हैं, जितने भी Tata Punch यूज़र हैं, यूनिवर्सल ये है नहीं या फिर बोल्ट वाला सिस्टम कर रहे हैं, ठीक है, बट एक ओरिजिनल आर्म रेस्ट चाहे एक एसेसरीज का पार्ट या फिर हायर वेरिएंट्स में दे देते, बट हाँ यार ये इसकी एक कमी जो ओरिजिनल टाटा की है वो खलती है। और मेरे अकॉर्डिंग ये एक प्रैक्टिकल आर्म रेस्ट एक प्रैक्टिकल चीज़ है यार, रोज़ की चाहिए आपको, इसको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में क्यों ना डालें। मेरे अकॉर्डिंग इसकी नीड होती है एंड ये एक ओरिजिनल देना चाहिए था, बीट एसेसरीज या फिर top model second top model किसमें भी देते देते। आज के टाइम पे तो बेस से ऊपर वाले वेरिएंट्स में ही कंपनियां देने लग गई हैं। तो हाँ ये एक चीज़ है जो आई मिस अ लॉट। एक प्रॉब्लम जो मैंने अपने फ्रेंड से पूछी थी, मेरी Tata Punch पे नहीं है इसलिए मैं इस चीज़ को इतना एम्फेसाइज नहीं कर रहा हूँ, because मेरा जो वेरिएंट है वो है Tata Punch का अकम्प्लिश डेजल। अकम्प्लिश डेजल में क्या होता है कि आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी मिलते हैं। प्रोजेक्टर का फ़ायदा होता है कि मेरे को बहुत दूर तक जो मेरी विजिबिलिटी है गाड़ी की अच्छी समझ जाती है, तो मुझे चाहे सर्दियाँ हों, मेरे में फॉग लैम्प भी है, प्रोजेक्टर्स भी है, high beam low beam, almost इसमें लाइटिंग का कोई इशू नहीं है। मेरे अकॉर्डिंग थ्रो भी बहुत अच्छा है, फॉग लैम्प्स मेरे को सब कुछ कंपनी फिटेड मिला हुआ है, तो मेरे वेरिएंट्स में प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो इससे नीचे के वेरिएंट्स हैं, एडवेंचर है या फिर प्योर है या फिर एडवेंचर रिदम जितने भी हैं, उसमें मैंने सुना है कि लोग बोलते हैं हेडलैम्प्स का थोड़ा इशू है लाइट का थ्रो का। अगेन सबका नहीं है, इससे पहले कि आप बोले नहीं भाई हमारा तो सही है, तुम्हारे को कोई दिक्कत हो रही है, सबका नहीं है। मेरा फ्रेंड है, उसको लगता है ऐसा है, ठीक है, उसको लगता है कि विजिबिलिटी नहीं है, वो इतना लंबा थ्रो नहीं जाता या फिर सही से क्लियरली दिखता नहीं है, प्लेसमेंट सही नहीं है, वो हर किसी का अपना अपना परसेप्शन है। बट हाँ, मेरा फ्रेंड बता रहा था, मैं इस चीज़ को इसलिए नहीं बोल रहा हूँ मेरी गाड़ी में because मेरे पास अकम्प्लिश डेजल है, इसमें प्रोजेक्टर आते हैं, इसमें फॉग लैम्प्स भी आते हैं, तो मेरे को तो लाइट्स का कोई इशू है ही नहीं और ना मैं कभी चेंज करवाऊंगा। यही एक रीज़न था कि मैं ये जो चीज़ें हैं प्रोजेक्टर फॉग लैम्प कंपनी की चाहता था कि ये फिटिंग जो हो प्लांट कंपनी फिटेड ही हो, मुझे बाहर से ना कराना पड़े, ठीक है। तो मेरे गाड़ी में तो ऐसा सच नहीं है, बट किसी लोगों का मैंने सुना है कि हेडलैम्प्स का थोड़ा थ्रो इशू है। अगर आप उनमें से एक हैं तो प्लीज़ कमेंट करना इस वीडियो की लास्ट में, ताकि जो लोग इसको एक्चुअली यूज़ कर रहे हैं उनको भी पता चले हाँ ऐसा है, और नहीं है तब भी बताना। और अगर आपने इसका कोई जुगाड़ ढूंढा है या आपने कुछ करा है मॉडिफिकेशन जो बहुत इंप्रूव कर रहा है इस चीज़ को, तो वो भी बताना। देखो फीडबैक देते रहे करो वीडियो में, बिकॉज इन दी एंड मैं भी आप लोगों से बात ही कर रहा हूँ चैनल के थ्रू, और मुझे भी प्रॉब्लम्स है, तो जब आप अपना सॉल्यूशन देते हैं तो मेरी भी हेल्प कर जाती है, अच्छा ये सॉल्यूशन था। इसलिए मैं जब भी कोई फीडबैक देता है Tata Punch का मेरी वीडियो पे, मैं हमेशा उसको एक थम्स अप देके बोलता हूँ thanks for sharing your feedback. Variants कोई सा भी हो फर्क नहीं पड़ता, इन दी एंड है वो Tata Punch ही, ठीक है, यही इंजन होगा, फीचर्स का डिफरेंस होता है वेरिएंट्स में और कुछ नहीं होता। सो, uh, ये मेरे अकॉर्डिंग कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स थी जैसे मैंने आपको पहले बताई कलर्स की, कलर वाला इशू, जो कि मैं समराइज़ कर रहा हूँ अभी वीडियो को, इसलिए मैं इसे आगे एक डेढ़ मिनट में रैप कर दूंगा। कलर वाला जो इशू है वो पर्सनल है, जैसे मेरा ब्राउन कलर है तो इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा दमती है, प्लस गाड़ी ओपन पार्किंग में भी रहती है। आपके केस में अगर गाड़ी अंदर है, कलर कोई भी हो फर्क नहीं पड़ता, इतनी धूलदार अगर आपके एरिया में नहीं है तो वो वैसे भी इतनी ज़्यादा इशू नहीं है। इंजन नॉइस मैंने आपको सेकंड बताई, ऑफकोर्स मुझे महसूस होता है, मैंने आपको बताई, आती है भाई वोकल। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको बताया कि कितनी बार डिले करता है ये ऑन होने में, ब्लूटूथ से एक दो बार इसने बीटी ऑडियो वाला ऑप्शन नहीं दिखाया था। ओवरटेकिंग का मैंने आपको इशू बताया कि हाँ इंस्टेंट पिकअप जो है गाड़ी में, जो कभी कभी चाहिए होता है मिसिंग है। फिट एंड फिनिश का मैंने थोड़ा आपको बताया। बूट स्पेस हर किसी के लिए प्रॉब्लम नहीं है बिकॉज जिसको ज़्यादा सामान नहीं कैरी करना, बट हाँ हम जब लॉन्ग ट्रिप पे जाते हैं विद फैमिली तो मुझे लगता है कि मुझे कुछ सामान बैक सीट में भी डालना पड़ रहा है, बूट स्पेस पूरा भर जाता भर जाता है, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको लॉकिंग सिस्टम का बताया, जो कि सबसे ज़्यादा मेरे अकॉर्डिंग hype वाला इशू है स्टार्टअप पंच का। बट जो सॉल्यूशन है अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मुझे ये बता रहा, क्या पता मुझे ना पता हो कि सिस्टम क्या हो और मेरी नॉलेज इंप्रूव हो जाए, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको बताया कि इंटीरियर की जो लाइट है, हेलोजन वाला इशू, कि भाई ये बहुत कम है विजिबिलिटी वाइज। इसके बाद मैंने आपको बताया आर्म रेस्ट की एक कमी जो मुझे लगती है। तो ये सब मेरे अकॉर्डिंग प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है जो मैं डे टू डे वाइज मतलब एज अ यूज़र आप भी महसूस करते होंगे, नहीं करते हैं और आपका सॉल्यूशन है तो प्लीज़ बताएं। कलर को हटा लो, बूट स्पेस को हटा लो, बाकी चीज़ें तो है यार, कॉमन है, बाकी तो हर गाड़ी में ही है, वेरिएंट से कोई मतलब नहीं है। तो यही थी कुछ वीडियो, मैं सोचा था कुछ प्रैक्टिकल जो प्रॉब्लम्स है जो मुझे लगता है Tata Punch का डिस्कस करनी चाहिए, मैंने करनी चाहिए।
वही मैंने इस वीडियो में बताई है। हो सकता है किसी को ना हो, किसी को हो। अगर है तो प्लीज़ लाइक थम्स अप और शेयर करना वीडियो को। और सॉल्यूशन आपके पास है तो फीडबैक में डालना या कमेंट सेक्शन में डालना। I would love to hear and appreciate ठीक है? So thank you for watching stay safe and share कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।